Hello everyone and welcome back to I C T channel. तो आज की इस वीडियो के साथ हम इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के सत्रहवें दिन पे पहुंचते हैं और आज की ये वीडियो सत्रहवें दिन यानी सेवनटीन्थ डे की वीडियो है। और इस वीडियो में आज हम जानेंगे प्रश्नवाचक वाक्य रचना में विच, when, where, Y आदि का प्रयोग। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी दबा दें, जिससे चैनल पे अपलोड होने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पे मिलती रहेगी। तो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था what, who और हाउ, इन तीनों का यूज हम कहाँ कहाँ और कैसे करते हैं। और आज हम पढ़ेंगे विच, when, where और वाई का प्रयोग। तो विच शब्द का प्रयोग प्रायः बेजान वस्तुओं के संबंध में होता है। व्हेन जो होता है वो कालबोधक शब्द है और वेयर स्थान बोधक है। इसी प्रकार वाई कारण को सूचित करता है। इन सब शब्दों के प्रयोग की एक विशेषता यह है कि इसके साथ do, did या कोई अन्य हेल्पिंग वर्ब अवश्य लगाना पड़ता है। तो सबसे पहले अगर हम विच की बात करें तो विच हम यूज करते हैं नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, यानी निर्जीव वस्तुओं के लिए, बेजान वस्तुओं के लिए। फिर व्हेन हम यूज करते हैं समय के लिए, जैसे काल बोधक शब्द है। अगर हम कहते हैं कि तुम कब पहुंचे, तुम कब जाओगे, तो ऐसे वाक्यों में, ऐसे प्रश्नवाचक वाक्यों में हम व्हेन का इस्तेमाल करते हैं। और वेयर होता है स्थान बोधक, यानी कहाँ जाना है, कहाँ रुकना है, तो ऐसे वाक्यों में वेयर का यूज होता है। और वाई होता है कारण को सूचित करने के लिए। तो अब हम कुछ सेंटेंसेस देखेंगे समझने के लिए। तो सबसे पहला है हमारा which. Which song did you prefer, Lata's और आशाज, यानी तुम्हें कौन सा गाना ज्यादा पसंद आया, लता का या आशा का। तो यहाँ पे which song यानी कौन सा सॉन्ग। अब विच जो है वो सॉन्ग के लिए यहाँ पे यूज किया गया और सॉन्ग क्या है, ये निर्जीव वस्तु है। सॉन्ग कोई जीवित वस्तु तो है नहीं, सॉन्ग एक ऐसी चीज है जिसका कोई जीवन नहीं है, तो उसके लिए हमने विच यूज किया। I like what you have liked. Which book are you reading, तुम कौन सी बुक पढ़ रहे हो। तो यहाँ पे जब हम कौन सी यूज कर रहे हैं, हम किसके लिए यूज कर रहे हैं, हम बुक के लिए यूज कर रहे हैं। और बुक क्या है, निर्जीव वस्तु है, तो हमने यहाँ पे विच लगाया। Which is your favourite movie, तुम्हारी फेवरेट मूवी कौन सी है, यानी तुम्हारी मनपसंद फिल्म कौन सी है। तो यहाँ भी हमने मूवी के लिए विच का प्रयोग किया है। अब देखते हैं व्हेन के प्रयोग। When do you revise your lesson, तुम अपना पाठ कब दोहराते हो। तो यहाँ पे कब जहां भी आता है क्वेश्चंस में, जब हम कब पूछते हैं, यानी कब आ रहे हो, कब जा रहे हो, कब जाओगे, कब मिलोगे, कब रिवाइज करोगे, तो ऐसे में हम when use करते हैं। तो यहाँ पे तुम अपना लेसन, अपना पाठ कब दोहराते हो, तो हमने कब के लिए यहाँ पे when use किया। When do you revise your lesson, answer हो जाएगा in the morning.
When are you coming to us, तुम हमारे यहाँ कब आ रहे हो? As soon as I get time. When did you meet Sanjay, तुम संजय से कब मिले? अब हम देखेंगे वेयर। वेयर का मतलब होता है कहाँ। Where do you work, तुम कहाँ काम करते हो? In a government office. From where do you buy books, तुम किताबें कहाँ से खरीदते हो? From Pustak Mahal. Where do you live, तुम कहाँ रहते हो? From where did you buy your suit, तुमने अपना सूट कहाँ से खरीदा? तो इन सब दिए गए प्रश्नों में हमने देखा कि हम वेयर यानी कहाँ का यूज कैसे कर सकते हैं। अब हम जानेंगे वाई के यूजेस। तो वाई यूज किया जाता है कारण जानने के लिए। तो पहला एग्जाम्पल है why do you drink milk daily, तुम डेली दूध क्यों पीते हो? यहाँ पे कारण पूछ रहे हैं कि तुम डेली दूध क्यों पीते हो? टू मेंटेन गुड हेल्थ, यानी अपना स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए मैं डेली दूध पीता हूँ। फिर है why is Meenakshi's teacher so strict, यानी मीनाक्षी की टीचर इतनी स्ट्रिक्ट क्यों है? Because she is interested in the progress of her students, क्योंकि वो अपने छात्राओं की उन्नति चाहती है। Why are you sitting here, तुम यहाँ पर क्यों बैठे हो? तो इन सारे प्रश्नों में जहां जहां हमने वाई का इस्तेमाल किया, जहां जहां हमने प्रश्न पूछा क्यों करते हो, क्यों पीते हो, क्यों जाते हो, तो वहां हम यूज करते हैं वाई का। तो ये सिंपल है। Which use होता है निर्जीव वस्तुओं के लिए, वेयर होता है कहाँ के लिए, वाई यूज होता है क्यों के लिए, और व्हेन होता है कब के लिए। अब यहाँ पे कुछ याद रखने लायक बातें हैं। हु और विच, इन दोनों के अर्थ के अंतर को समझिए। हु का अर्थ होता है कौन और विच का कौन सा या कौन सी। तो यहाँ पे आप आपने पिछली वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने who, what और हाउ के बारे में बताया था। तो वहां पे हु का मतलब भी होता है कौन और यहाँ पे विच का मतलब भी कौन ही आ रहा है। लेकिन हु का जो अर्थ होता है वो सिर्फ कौन होता है और विच का अर्थ होता है कौन सा या कौन सी। तो मैंने आपको बताया था जैसे पहले भी कि हु जो है वो मनुष्यों के लिए प्रयोग होता है और विच पशुओं के लिए या फिर निर्जीव या बेजान वस्तुओं के लिए प्रयोग किया जाता है। इस बात को नीचे दिए गए उदाहरण से अच्छी तरह मन में बैठा लीजिए। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है और उदाहरण से देखेंगे तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे क्या है, वहां कौन है, who is there. Agra कौन गया, who went to Agra. यहाँ कौन आएगा, who will come here. जब हम भी यूज कर रहे हैं तो ये हम किसी मनुष्य के लिए ही यूज कर रहे हैं। वहां कौन है, कौन है यानी कि वहां पे कौन खड़ा है, यानी कौन मनुष्य खड़ा है। वहां कौन है का मतलब अगर हम फिर हमने यूज किया who went to Agra. अब आगरा कौन गया, अब जाहिर सी बात है आगरा कोई निर्जीव वस्तु तो जाएगी नहीं, ना ही आगरा कोई पशु जाएगा। तो यहाँ पे मनुष्य के लिए हु का प्रयोग किया गया है। वैसे विच है तो which book is on the table, कौन सी पुस्तक टेबल पे है। तो यहाँ पे कौन सी हो जाता है, इसका मतलब कौन पुस्तक टेबल पे नहीं होगा। Which book is mine, कौन सी पुस्तक मेरी है। Which is your dog, कौन सा कुत्ता आपका है। हु और विच का एक एक अर्थ और भी है, जो नियम वही है। मनुष्यों के लिए हु जो, और बेजान वस्तु के लिए विच जो। हु का प्रयोग यहाँ पे हमने कौन के लिए किया और यहाँ पे हमने विच का प्रयोग कौन सी या कौन सा के लिए किया। लेकिन इसी के साथ ही साथ हु का एक और भी अर्थ होता है, वो होता है जो का भी अर्थ कभी कभी जो आता है। जैसे I met the girl who is in the monitor, तो मैं उस लड़की से मिला जो मॉनिटर है। The girl who is playing the piano is my sister, वह लड़की जो पियानो बजा रही है वो मेरी बहन है। Select the book which you want, वह पुस्तक सेलेक्ट करो जो तुम चाहते हो। तो यहाँ पे हमने गर्ल who is monitor यानी जो मॉनिटर है, तो यहाँ पे हु और विच दोनों ही जो के लिए यूज किया गया है। तो I hope कि आपको इस वीडियो के साथ who, why, which, where इन सब का यूज समझ में आ गया होगा। तो अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक बटन को आप ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को भी आप अपने सारे फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगी आपको अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and have a nice day.